आज की क्लास को अगर ध्यान से कर लिया तो आप अंग्रेजी बोलना पक्के तौर पर शुरू कर दोगे। लेकिन आज की क्लास को करने के साथ साथ आपको दो और चीजें करनी होंगी। सबसे पहली चीज, आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी होगी। जो भी मैं आज बताऊंगी, जो भी मैं आज पढ़ाऊंगी, इसको पूरा देखना होगा और थोड़ी प्रैक्टिस करनी होगी, बहुत थोड़ी सी, है ना। और क्या करना होगा, थोड़ी सी अपनी समझ को इंक्रीज करने के लिए इस क्लास को जो है दो से तीन बार और देखना होगा, तो जाकर के आप थोड़ी सी प्रैक्टिस, थोड़ी सी समझ के साथ आसानी से अंग्रेजी बोलना, बेसिक वाली इंग्लिश बोलना जो है आसानी से शुरू कर दोगे। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। हे एवरीवन, स्वागत है आपका आज के क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy. अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं और आप अंग्रेजी बोलने का, पढ़ने का, लिखने का, समझने का, ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स को लर्न करने का सपना रखते हैं या इच्छा रखते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करते वक्त इस बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलिएगा। इससे होगा क्या कि आगे की जो भी क्लासेस आएंगी उसके बारे में आपको टाइम पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी और आप क्लास को अटेंड कर पाओगे। इसके अलावा क्या कर सकते हैं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है हमारा व्हाट्सएप ग्रुप, हमारा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर भी आपको क्लास जैसे ही आती है पता चल जाती है, आप वहां से भी क्लास को अटेंड कर सकते हैं। तो चॉइस इज योर्स, आप जो है ज्वाइन कर लीजिएगा जरूर से। इसके अलावा आप हमारी ऐप Sanreeti English Academy को भी डाउनलोड और इंस्टॉल करके अपने फोन पे रख सकते हैं। वहां पर फ्री की पेड फ्री की कोर्सेज अवेलेबल हैं, पेड कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार जैसे आपको जरूरत लगे अपने हिसाब से आप वहां पर इन क्लासेस को भी अटेंड कर सकते हैं बिना किसी डिस्ट्रैक्शंस के, यहाँ के यानी कि बिना किसी इधर उधर के एड्स के। ठीक है, चलिए क्लास को शुरू करते हैं। देखिए, क्लास को जो मैं आपको कराऊंगी बहुत ही बेसिक वाले वाक्य जिनको आप खुद से ट्रांसलेट कर पाओगे वो वाली चीजें मैं आपको बताऊंगी और हर वो चीज बता दूंगी जिसकी मदद से आप आसानी से वाक्यों को ट्रांसलेट कर सकते हैं। आज की क्लास में जो वाक्य होंगे वो होंगे TENSE पर बेस्ड, लेकिन आपको TENSE क्या है, क्यों है, कैसे है, इस पे ध्यान नहीं देना। आपको सिंपली याद रखिए, आपको वाक्यों को बनाने पे ध्यान देना है। It is as simple as that. हाँ, जो लोग नए हैं, बहुत दिनों बाद पढ़ाई कर रहे हैं, तो टेंसेस के लिए उनका क्विक रिवीजन। टेंसेस के तीन हिस्से होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, यानी कि present tense, past tense, future tense. इनके फिर चार चार हिस्से होते हैं, मतलब इसके चार हिस्से, इसके चार हिस्से, इसके चार हिस्से। ये जस्ट क्विक में, एकदम स्पीड में मैं क्विक रिवीजन करा रही हूं आपको, ठीक है, क्योंकि एक्चुअल एसेंस जो है इसके बाद है। और ये चार्ट मैंने दे दिया है, तो जिनको भी जरूरत हो कि हाँ भाई मुझे एक बार ये चार्ट को रिवाइज करना है, आप इसकी स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हो। आप क्लास को पूरा खत्म करने के बाद इसको रिवाइज कर सकते हो। इसके चार हिस्से जैसे कि मैंने बताया था, तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और एक दो तीन चार, यानी कि प्रेजेंट के, पास्ट के, फ्यूचर के, इन तीनों के चार चार हिस्से होते हैं। नाम सबका सेम होता है, simple, continuous, perfect, perfect continuous. आगे प्रेजेंट लगा दिया प्रेजेंट बन गया, पास्ट लगा दिया पास्ट बन गया, फ्यूचर लगा दिया फ्यूचर बन गया। ठीक है, बहुत ज्यादा दिमाग इसके ऊपर नहीं लगाने की जरूरत है, ये जस्ट आपके रेफरेंस के लिए था। चलिए अब एक्चुअल क्लास को शुरू करते हैं।
आप जब भी वाक्य बोलते हैं तो आप उसको नोटिस करिए। आप कैसे अंग्रेजी बोल सकते हैं, कभी आपने सोचा है? आप नोटिस करिए, जब भी आप वाक्य को बोलते हैं आप नोटिस करिए कि वाक्य में आप क्या यूज कर रहे हैं। जैसे मैंने एक वाक्य एग्जाम्पल लिया है, मैं खाता हूं, ठीक है, मैं खाता हूं। इसको ना थोड़ा स्लोली बोलिए और नोटिस करिए वाक्य में आप क्या यूज कर रहे हैं। तो मैं यूज किया, खाने की बात हो रही है तो खाता यूज किया और हूं यूज किया, राइट। तो वाक्य में जब भी आप ता हूं, ता है, ते है या ती है का इस्तेमाल कर रहे हैं वाक्य के अंत में, जैसे कि मैं खाता हूं, वह खाता है, वे खाते हैं, वो खाती है, ठीक है। चारों का एग्जाम्पल मैंने देखिया, दे दिया, लिखा हुआ एक ही है लेकिन एग्जाम्पल मैंने वर्बली चारों का दे दिया, राइट। अगर आप ऐसे कुछ देख रहे हैं तो आपको इसको कैसे ट्रांसलेट करना है वो समझ जाइए। आपको ये वाला स्ट्रक्चर यूज करना है और आपका वाक्य ट्रांसलेट हो जाएगा। स्ट्रक्चर क्या है? स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट प्लस वर्ब का पहला रूप plus other words. Other words के बारे में मैं क्लास की शुरुआत में ही बता दूं, क्योंकि थ्रू आउट द क्लास में आपको बहुत सारे स्ट्रक्चर्स बताऊंगी जिसकी मदद से आप इजीली वाक्य को ट्रांसलेट कर पाएंगे, पाएंगे। और हर स्ट्रक्चर में आपको ओडब्ल्यू लिखा हुआ दिखेगा। ओडब्ल्यू का मतलब ही होता है अदर वर्ड्स, ठीक है। वाक्य में हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। अगर होते हैं तो उसको आप एज इट इज ट्रांसलेट कर दीजिए, नहीं होते हैं तो उससे बढ़िया बात और कुछ हो नहीं सकती है। बट हाँ, अदर वर्ड्स जिनमें नहीं होते हैं वो वाक्य थोड़े से छोटे होते हैं, ठीक है। तो चलिए, मैं खाता हूं ये वाक्य, इस वाक्य में जो है अदर वर्ड्स नहीं है। कैसे नहीं है वो देख लीजिए। मैं यहां पर है तो मैं लग गया, ठीक है, खाने की बात हो रही है, मैं क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, खाने की बात हो रही है तो ईट होता है, तो ईट का वर्ब का पहला रूप क्या होता है, ईट ही होता है, और बस खत्म। मैं खाता हूं, आई ईट, सिंपल है ना, अदर वर्ड्स नहीं है। कहा था ना वाक्य में अदर वर्ड्स नहीं है। अगर होता यहां पर मैं आम खाता हूं तो यहां पर आई ईट मैंगो होता और मैंगो जो है अदर वर्ड्स हो जाता, ठीक है। अदर वर्ड्स क्लियर? मैं हर, हर पेज में मैं आपको नहीं बताऊंगी कि अदर वर्ड्स का मतलब क्या है, ठीक है। इसके अलावा आपको एक चीज खास जो रूल याद रखनी पड़ेगी इस तरीके के वाक्यों में वो ये है कि अगर आप वाक्य के सब्जेक्ट के तौर पर आई, यू, वी या दे का इस्तेमाल कर रहे हो तो वर्ब का पहला रूप यूज करें। अगर आप वाक्य में सब्जेक्ट के तौर पर ही, शी, इट या किसी भी नाम का यूज कर रहे हो तो वर्ब के साथ एस लगेगा, नहीं तो ई एस लगेगा, ठीक है। गो है तो गोज हो जाएगा, प्ले है तो प्लेज हो जाएगा। अगर सब्जेक्ट क्या रहा, ही, शी, इट या कोई भी नाम। क्लियर? यहां तक सब क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगले टाइप के वाक्य की बात करते हैं, क्योंकि हम लोग अपने दिनचर्या में पूरे जीवन काल में बहुत तरह के वाक्यों का उपयोग करते हैं, तो मैं आपको लगभग हर तरह के वाक्यों के बारे में मैं बता रही हूँ, है ना। बेसिक जितना भी आपको यूज होगा डे टू डे लाइफ में मैं बता दे रही हूँ, ठीक है। अब दूसरा वाक्य यह है जिसको आपको नोटिस करना है, या, ये, ये वाक्य के अंत में है। कैसा वाक्य होता है? मैंने खाया।
है ना, मैंने खाया। या फिर ता था, ती थी, ते थे, अगर आप यूज कर रहे हैं, जैसे मैं खाता था, वह खाती थी, वे खाते थे, इस तरीके का वाक्य अगर आप यूज कर रहे हैं तो आपको ये वाला स्ट्रक्चर यूज करना है। सब्जेक्ट यूज कर लेना, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना, उसके बाद जो वर्ब वहाँ पर यूज हो रहा है उसका सेकंड फॉर्म लगेगा, ठीक है। खाने की बात हो रही है, खाने की अंग्रेजी क्या होती है, ईट। ईट का जो सेकंड फॉर्म होता है वो क्या होता है, वो होता है एट, है ना। इसके लिए थोड़े बेसिक वाले वर्ब फॉर्म्स भी आपको याद रखने पड़ेंगे, तो आपको बहुत आसानी हो जाएगी, ठीक है। इनिशियली तो आप चार्ट वार्ट खोल लेना वर्ब फॉर्म्स का, बेसिक वाले वर्ब फॉर्म्स का चार्ट खोल लेना प्रैक्टिस, मतलब राइटिंग वाली प्रैक्टिस के लिए, जब आप लिख के प्रैक्टिस करोगे। इस, इस तरीके के चीजों को लर्न करने के लिए लिखने से बढ़िया प्रैक्टिस और कुछ नहीं होती दुनिया में, है ना। क्योंकि जब आप लिखते हो तो आपकी मतलब लगभग सारी इंद्रियाँ काम करती है, आपकी आईज काम करती है, आपका दिमाग काम करता है, आपका हाथ काम करता है, आपकी जुबान भी काम करती है सबकॉन्शियसली, है ना। तो इट्स वेरी गुड आइडिया कि इसको आप लिख करके प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। चार्ट वार्ट खोल लेना तो इनिशियली आपको दिक्कत नहीं होगी। तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म और अदर वर्ड्स, जैसे मैंने खाया, आई एट, मैंने जो है यहाँ पर सब्जेक्ट है यानी कि आई, और वर्ब का सेकेंड फॉर्म ईट होता है, ईट का होता है एट, तो आई एट। याद रखने वाली बात क्या है, कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है आपको, इसमें कोई सा भी सब्जेक्ट हो वर्ब का सेकेंड फॉर्म ही यूज करना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगर आप वाक्य के एंड में उंगा, एंगे, एगी या एगा यूज कर रहे हो, मैं खाऊँगा, वे खाएँगे, वो खाएगी, वो खाएगा, ठीक है, तो आप यूज करोगे ये वाला structure, subject plus will plus verb का पहला रूप प्लस अदर वर्ड्स। मैं खाऊँगा, उंगा दिख रहा है आपको, खाने की बात हो रही है यहाँ पर भी, मैं जो है यहाँ पर सब्जेक्ट है आई और उंगा लगा हुआ है, खाऊँगा की बात हो रही है तो सब्जेक्ट के बाद देखो स्ट्रक्चर में विल लगा हुआ है तो विल लगा दिया, और खाने की बात हो रही है उसका जो पहला फॉर्म होता है वो वी वन ही होता है, तो वी वन जो होता है वो ईट ही होता है, तो आई विल ईट हो जाएगा, ठीक है। जब भी आपको विल दिखे किसी भी वाक्य में, ये अंडरस्टूड है कि वो फ्यूचर का वाक्य है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, अब अलग टाइप के वाक्य की बात करते हैं। अगर आप वाक्य में ऐसे इस्तेमाल कर रहे हो, रहा हूँ, रहे हैं, रही है, रहा है, है ना, मैं खा रहा हूँ, वे खा रहे हैं, वह खा रही है, वह खा रहा है, ठीक है। एग्जाम्पल दे दिए, वाक्य को धीरे से बोल के नोटिस करो कि कौन कौन सा टाइप का वाक्य बोल रहे हो, उसके एंड में क्या आ रहा है, ठीक है। ये शुरुआत में आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस लगेगी इसके लिए, बट आपकी ये, ये प्रोसेस इतना स्पीड हो जाएगा इसको प्रैक्टिस करते करते कि आपको ना फिर लुक आफ्टर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि लास्ट में क्या यूज कर रहे हैं। आपको अपने प्रैक्टिस को अभी इस अभी जब जिस अवस्था में आप हो, जहाँ पर आपको देखना पड़ रहा है धीरे बोल करके कि मैं खा रहा हूँ, यहाँ से आपको मैं खा रहा हूँ और आप उसको आपको इस वाले मतलब टू एक्स थ्री एक्स वाले स्पीड पर लेकर के जाना है टू स्टार्ट विथ, ठीक है। उसके बाद तो खुद ही हो जाएगा, उसके बाद आपको कुछ दिमाग लगाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, आपका ब्रेन ऑटोमेटिकली ट्रांसलेट भी कर देगा उसको और आप जुबान से बोल भी डालोगे जब तक आप अभी ये कर रहे हो, ठीक है। चलो देखो कैसे करेंगे। ऐसे वाला वाक्य जैसे मैं खा रहा हूँ, इसके लिए स्ट्रक्चर यूज होता है सब्जेक्ट प्लस, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर थोड़ा चेंज है, दैट इज या तो इज या तो एम या तो आर, है ना। सब्जेक्ट के बाद या तो एम लगेगा, या तो इज लगेगा, या तो आर लगेगा। ये डिपेंड करेगा कि वाक्य में क्या है, रहा हूँ है, रहे हैं है, रही है, है क्या यूज हो रहा है, इसके ऊपर डिपेंड करेगा। क्यों? क्योंकि ये वाला डिपेंड करता है सब्जेक्ट के ऊपर। तो सब्जेक्ट के ऊपर इन शॉर्ट आप कह सकते हैं सब्जेक्ट के ऊपर ही डिपेंड करेगा कि इज लगेगा कि एम लगेगा कि आर लगेगा। तो वो मैं आपको आगे बता रही हूँ कहाँ कैसे आपको डिसाइड करना है, इज लगाएँ, एम लगाएँ, आर लगाएँ, ठीक है। स्ट्रक्चर पहले देख लो, subject plus is am are, उसके साथ वर्ब का चौथा चौथा फॉर्म। तो वर्ब जो भी वर्ड है, जो जोन सा भी आप वर्ड का वर्ब का यूज कर रहे हो, उसका अगर फोर्थ फॉर्म आपको किसी वाक्य में यूज करना है तो उसमें आईएनजी जोड़ दो। गो है तो गोइंग कर दो, प्ले है तो प्लेइंग कर दो, ईट है तो ईटिंग कर दो, स्लीप है तो स्लीपिंग कर दो, ठीक है। आईएनजी जुड़ जाता है, वर्ब का चौथा रूप आपके सामने नजर आ जाता है, आपको मिल जाता है फोर्थ फॉर्म। और अदर वर्ड्स वाक्य में है वेल एंड गुड, नहीं है कोई दिक्कत नहीं है। मैं खा रहा हूं, I am eating. अब अगर सब्जेक्ट के जगह पर आई है तो एम लगा दो सब्जेक्ट के बाद, अगर you we दे है तो आर लगा दो, और ही she it name है तो इज लगा दो, ठीक है। और ये वाला रूल जो है कंठस्थ कर लो इसको, कंठस्थ मतलब दिमाग में एकदम प्रिंट करा लो इसको, टैटू करवा लो दिमाग में अपने, ठीक है, क्योंकि ये वाला रूल जो है बहुत ज्यादा यूज होने वाला है, ठीक है। अब अगर आप ऐसा वाक्य बोल रहे हैं, मैं खा रहा था, वे खा रहे थे, वह खा रही थी, ठीक है, तो रहा था, रहे थे, रही थी अगर यूज कर रहे हो तो ये वाला स्ट्रक्चर यूज होगा, सब्जेक्ट प्लस वॉज नहीं तो वर, है ना, साथ में वी फोर और अदर वर्ड्स, राइट। मैं खा रहा था, I was eating. यहां पर भी सब्जेक्ट के हिसाब से डिसाइड होगा कि वॉज लगेगा कि वर लगेगा, और वो कुछ ऐसा होगा कि अगर वाक्य में सब्जेक्ट में you, we और दे है तो वर लगाना है, ही, she, it name है तो वॉज लगाना है, और आई भी है तो भी वॉज लगाना है, ठीक है। चलो, अगर आप ऐसा कुछ वाक्य बोल रहे हो, मैं खा रहा हूंगा, मैं खा रहा हूंगा, वे खा रहे होंगे, वह खा रही होगी, वो खा रहा होगा, ऐसा कोई वाक्य बोल रहे हो तो ये वाला स्ट्रक्चर यूज होगा, subject plus will be plus verb का चौथा रूप। चौथा रूप वर्ब का कैसे बनाना है बता चुकी हूं ऑलरेडी, ठीक है, मतलब इसी क्लास में बताया है कि जो भी वर्ब यूज कर रहे हो उसमें आईएनजी जोड़ दोगे तो वी फोर हो जाता है वो, और फिर अदर वर्ड्स हो गया, ठीक है। तो मैं खा रहा हूंगा, I will be eating कैसे बना, मैं जो है वो सब्जेक्ट है, यानी कि आई हो गया वहां पर, उसके बाद सब्जेक्ट के बाद आपको will be लिख देना है, तो will be आपने लिख दिया, और खाने की बात हो रही है तो वर्ब का चौथा रूप यानी कि ईटिंग है ना, I will be eating. Rule क्या है इसका? रूल कुछ भी नहीं है, आपको याद रखना है कि जब भी आप इस तरीके का वाक्य का यूज कर रहे हो जिसके लास्ट में आपको रहा होगा, रहे होंगे, रही होगी, रहा होगा दिख रहा हो, आपको उसमें will be का यूज करना है सब्जेक्ट के बाद। It is as simple as that, right. आगे बढ़ते हैं। अगर आप वाक्य कुछ ऐसा बोल रहे हो, मैं खा चुका हूं, मैंने खा लिया है, ठीक है, मैं खा चुका हूं, मैंने खा लिया है, दोनों बस बोलने का तरीका, बोलने का लहजा थोड़ा सा अलग है, बट मैटर जो है वो सेम है। तो अगर वाक्य के अंत में चुका हूं, चुकी हूं, चुके हैं, चुका है यूज कर रहे हो, जैसे मैं खा चुका हूं, वह खा चुकी है, वे खा चुके हैं, वह खा चुका है, उसने मैंने खा लिया है, उसने खा ली है, उसने, उन्होंने खा लिए हैं, उन्होंने ये कर लिए हैं, ठीक है। ये अलग अलग टाइप के वाक्य में अलग अलग फिट होता है ये। तो अगर ऐसा कुछ भी आप यूज कर रहे हो वाक्य में तो ये वाला स्ट्रक्चर फॉलो करने का है। सब्जेक्ट प्लस हैव नहीं तो हैज, साथ में वर्ब का तीसरा रूप। अब ये जो है ना, ये आपको याद रखना पड़ेगा, इसका कोई शॉर्टकट नहीं है। वी थ्री जो है वो याद रखना पड़ेगा आपको, उसके लिए आपको थोड़ी सी वर्ब के ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी। साथ में आपको अदर वर्ड्स यूज करना होगा अगर वाक्य में है तो। जैसे मैं खा चुका हूं, आई हैव ईटन, यहाँ पर मैं था, मैं सब्जेक्ट हो गया हमारा, मैं आई लिख दिया। अब आई के साथ ना हैव यूज होता है तो हैव लिख दिया। हैज किसके साथ यूज करते हैं वो मैं बता रही हूँ आगे। साथ में ईट का जो वी थ्री होता है वो ईटन होता है, तो आई हैव ईटन. साथ ही अगर आप सब्जेक्ट के जगह पर आई, यू, वी या दे का यूज कर रहे हो तो हैव यूज करना, ही she it name का यूज कर रहे हो तो हैज यूज करना, ठीक है, राइट। आगे बढ़ते हैं। अगर वाक्य यूज कर रहे हो मैं खा चुका था, मैंने खा लिया था, वह खा चुकी थी, वे खा चुके थे, उन्होंने खा लिया था, वह खा चली खा ली थी, ये थे, इस तरीके का कुछ भी यूज कर रहे हो, मतलब वाक्य में तो प्रॉपर आपको ये फिट हो जाएगा, क्योंकि रोजमर्रा के लाइफ में हम लोग जब वाक्य बोलते हैं ना तो उतना ध्यान नहीं देते कि लास्ट में क्या यूज कर रहे हैं, बट ये सब यूज होता है। अगर ऐसा कुछ यूज कर रहे हो तो ये वाला स्ट्रक्चर यूज करना, subject plus had plus V three plus other words, ठीक है। मैं खा चुका था, आई हैड ईटन, तो सब्जेक्ट यहाँ पर हो गया मैं, यानी कि आई, उसके साथ हैड लिख देने का है, हैड लिख दिया, खाने की बात हो रही है, उसका वी थ्री होता है ईटन, तो आई हैड ईटन। रूल कुछ खास नहीं, सब्जेक्ट कोई सा भी हो, हैड का यूज कर लेना, ठीक है। चलिए, अगर वाक्य है मैं खा चुका हूँगा, मैंने खा लिया होगा, तो मैं खा चुका हूँगा, वह खा चुका होगा, वे खा चुके होंगे, वह खा चुकी होगी, आ, मैंने खा लिया होगा, उन्होंने खा लिए होंगे, इस तरीके का अगर आप कुछ यूज कर रहे हो तो आपको ये वाला स्ट्रक्चर यूज करना है, जहाँ पे subject plus will have plus V three plus other words use होगा। मैं खा चुका हूँगा, मैं यहाँ पर सब्जेक्ट है तो आई, इसके बाद क्या सब्जेक्ट के बाद क्या लिखना है, विल हैव लिखना है तो विल हैव लिख दिया। वी थ्री खाने की बात हो रही है, ईटन, राइट। अब रूल क्या याद रखना है, कुछ नहीं, आप सब्जेक्ट कोई सा हो, कोई सा भी हो, अगर इस तरीके का कोई वाक्य यूज कर रहे हो तो विल हैव का यूज सब्जेक्ट के बाद आपको करना है, चाहे ही हो, शी हो, इट हो, वी हो, यू हो, दे हो, कोई सा भी सब्जेक्ट मैटर हो, आपको विल हैव का यूज उसके बाद करना ही करना है, ठीक है। फिर देखो, अगर आप बोल रहे हो कि मैं खाता आ रहा हूं, वे खाते आ रहे हैं, वह खाता आ रहा है, वह खाती आ रही है, अगर इस तरीके का वाक्य यूज कर रहे हो तो ये वाला स्ट्रक्चर यूज होगा, सब्जेक्ट प्लस हैव बीन नहीं तो हैज बीन, ठीक है, हैज बीन नहीं तो हैव बीन, दोनों में से किसी का यूज करना है। साथ में वी फोर का यूज करना है, जैसे मैं खाता आ रहा हूं, यहाँ पर मैं जो है वो सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद आई के साथ क्या लगता है, हैव लगता है, तो यहाँ पर भी हैव बीन लगेगा। और वी फोर जो है वो क्या होता है, ईट का ईटिंग होता है, ठीक हो।
यहाँ पर सब्जेक्ट आई है ना, आई के साथ मैंने शुरुआत में ही बताया आपको कि आई के साथ हैव का यूज होता है। कुछ स्लाइड पहले बताया ना कि हैव का यूज होता है, तो हैव से संबंधित जो भी चीज होगा वो आई, आई के साथ भी लग जाएगा, ठीक है। तो हैव बीन है तो हैव बीन लग गया आई के साथ। जैसे कि आई यू वी दे अगर है तो हैव बीन लगा देना, ही शी इट नेम है तो हैज बीन लगा देना, ठीक है। अच्छा, मैं खाता आ रहा था, इस तरीके का अगर वाक्य है, मैं खाता आ रहा था, वे खाते आ रहे थे, वह खाती आ रही थी, इस तरीके का वाक्य जो है तो ये वाला स्ट्रक्चर यूज होगा, subject plus had been plus V four plus other words, ठीक है। क्या हो जाएगा, मैं खाता आ रहा था, आई, मैं आई हो गया, सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद क्या लिखना है, हैड बीन लिखना है, हैड बीन लिख दिया। और खाने की बात हो रही है उसका वी फोर लिखना है, ईट का वी फोर लिखना है, ईटिंग, ईट के साथ आई एन जी जोड़ दिया, ईटिंग हो गया, ठीक है। तो मैं खाता आ रहा था, आई हैड बीन ईटिंग, मैं खाता आ रहा था, I had been eating. Clear हो गई बात। तो इस तरीके के वाक्य जब आपको दिखेंगे तो आप ये वाले स्ट्रक्चर का यूज करेंगे। और आई यू वी दे हो या ही शी इट नेम हो, इनके सभी के साथ, इनफैक्ट सभी सब्जेक्ट के साथ जो है हैड बीन इस तरीके के वाक्यों में आप यूज कर सकते हैं, कुछ इशू नहीं है, रूल ही यही है कि हैड बीन यूज करना है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। अब वाक्य कुछ ऐसे, मैं खाता आ रहा रहा रहूंगा, ठीक है। ये वाक्य जो है वो प्रैक्टिकल वाक्य नहीं है। आपने ऐसा मुझे नहीं लगता कि कभी बोला होगा अपनी लाइफ में, मैंने भी नहीं बोला है इस तरीके का वाक्य। तो जब ये वाक्य प्रैक्टिकल ही नहीं है तो प्रैक्टिकल यूजेज भी नहीं है, जाहिर सी बात है, क्योंकि इस वाक्य का कोई प्रॉपर प्रैक्टिकल मीनिंग तो निकलना चाहिए इसको यूज करने के लिए, बट वैसा तो है नहीं। इसी वजह से ये टेंस जो है अब व्यवहारिक तौर पर प्रयोग नहीं होता है। गेटिंग माई पॉइंट? ये वाला जो टेंस है ये व्यवहारिक तौर पर अब प्रयोग नहीं किया जाता है, तो इसके स्ट्रक्चर, रूल्स, ये वो हेल्पिंग वर्ब क्या लगेगा, क्यों लगेगा, करोगे क्या जान करके, है ना। तो ये यूज नहीं होता है, तो इसको इस स्किप करेंगे हम लोग, इसको हम लोग नई दिमाग इस पे लगाएंगे, क्योंकि हमारा फोकस है कि वाक्यों को देख करके, वाक्यों को पहचान करके उसमें हम लोग क्या स्ट्रक्चर यूज करेंगे, ये फोकस करके हमें अंग्रेजी बोलनी है। लक्ष्य जो है हमेशा याद रखिए, सेट योर प्रायोरिटीज राइट, है ना। अपनी प्रायोरिटीज जो है लाइफ की वो सही सेट करना सीखिए। अगर नहीं सेट करेंगे सही तो कोई और आपसे दौड़ में आगे निकल जाएगा और आपको फिर लगेगा कि मैंने तब अगर सोच लिया होता या सोच ली होती मैंने तब ये बात, तो मुझे आज कुछ सीन कुछ और होता। तो कल को आपको ये ना बोलना पड़े, इसलिए set your priorities right, right. तो चलिए आज की क्लास यही थी लिटिल ज्ञान के साथ। <laughs> तो क्लास कैसी लगी कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। क्लास बढ़िया लगी है क्लास को लाइक और शेयर जरूर करें। क्लास को सेव तो पक्का करके रख लें, क्योंकि ये क्लास आपको दो तीन बार देखनी पड़ेगी लिख करके प्रैक्टिस करने के लिए, ठीक है। राइटिंग में जब प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस होती है और दिमाग में लंबे पीरियड तक वो प्रैक्टिस जो है वो रहती है आपके सबकॉन्शियस माइंड में। तो लिख करके ही प्रैक्टिस करें, क्योंकि प्रैक्टिस लगेगी इस वाले क्लास में। देखो वर्ड मीनिंग और सेंटेंस वाले क्लास में ना प्रैक्टिस उतनी लगती नहीं है, बट ये वाले क्लास में प्रैक्टिस लगेगी, फुल ऑन एकदम हार्डकोर कॉन्सेप्ट वाली क्लास है, ठीक है।
तो क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना जरूर, और क्लास बढ़िया लगी है तो क्लास को लाइक और शेयर भी जरूर किया करें। साथ ही आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो लोग भी नए हैं, आप लोगों को अगर क्लास बढ़िया लगी है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और सब्सक्राइब करते वक्त बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। साथ ही हमारी जो ऐप जिसके बारे में मैंने शुरू में बताया, Sanreeti English Academy, जो कि गूगल प्ले स्टोर पर आपको मिलती है, वहां पर आप कर सकते हैं स्पोकन इंग्लिश की कोर्स, इंग्लिश रीडिंग की कोर्स, इंग्लिश ग्रामर की कोर्स और टेंसेस वगैरह, ये सब सारी ई बुक्स जो हैं वो अवेलेबल हैं। और ये वाली ऐप जो है गूगल प्ले स्टोर में आपको मिल जाएगी, डाउनलोड और इंस्टॉल यहाँ पर कर सकते हैं। ऐप के अंदर कुछ अगर दिक्कत आती है तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके आपकी दिक्कत जो है सॉल्व हो जाएगी। साथ ही हमारी ई बुक्स इस वेबसाइट पर अवेलेबल है, यहाँ से भी ले सकते हैं, लेकिन कहीं से भी लें, डाउनलोड जरूर करके रख लें अपने पास। साथ ही व्हाट्सएप का ग्रुप और टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करें। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। और मैं आपसे मिलूंगी अगेन आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching, stay tuned to Sanreeti English Academy.